नमस्कार, आप सबका मेरा यूट्यूब चैनल palmistry healer में स्वागत है। टीचिंग पामिस्ट्री के अंदर आज मैं आपको मणिबंध रेखा के बारे में बताऊंगा। मणिबंध रेखा के बारे में मैंने वीडियो वैसे बनाया हुआ है, लेकिन इसे मैं डिफरेंट तरीके से आपको और अच्छे और जिसे कहते हैं बच्चे के तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा, ताकि आपके डाउट्स क्लियर हों। डाउट सबसे पहले आपको पता है कि मणिबंध रेखाएं कहां पर आती हैं। ये रेखा मणिबंध रेखाएं होती हैं, ये तो हमें पता, ये तो सबको पता है, ठीक है। ये मैक्सिमम चार होती हैं, ये भी हमें पता है, लेकिन हमें कंपैटिबिलिटी नहीं मालूम कि कंपैटिबिलिटी क्या होती है। देखो समझाता हूं, ये क्या होता है कि इतना पोर्शन और इतना पोर्शन, यानी दोनों तरफ से इतने इतना छोड़ दीजिए, सॉरी यहां से लेकर यहां तक ये छोड़ दीजिए, यहां से मतलब इसके बीच बीच में आपकी कलाई होनी चाहिए थी, तो ये एक गैप है, ये गैप बिल्कुल ठीक है, ये गैप बिल्कुल ठीक है, लेकिन यहां पर ये गैप कम आ रहा है, सेहत खराब होगी, सेहत खराब होगी, यानी ये इतनी जल्दी नहीं होगी पर लेकिन होगी। पहली बात इसका ध्यान रखना पड़ेगा। ये फार्मूला क्या कहता है समझो, आपकी उंगलियां जहां अंदर अंदर की तरफ है ना, अंदर अंदर आपकी कलाई उतनी मोटी होनी चाहिए, लेकिन अगर आपकी कलाई इससे बाहर निकल गई, जैसे फीमेल्स की या बहुत बुजुर्ग मोटे लोगों की होती है, फिर वो गलत है, फिर वो बीमार पड़ेगा। यानी ये तो कंपैटिबिलिटी, अगर ये आपका छोटा है, ये यहां कलाई छोटी है, ये तब भी बीमार पड़ोगे आप। तो पहला फार्मूला समझाने के लिए इससे समझते हैं, इनके अंदर अंदर आपकी कलाई होनी चाहिए और उसके ऊपर रेखा आनी चाहिए। तो पहली बात किसी ने नहीं समझाई थी आपको कि उंगलियों के अंद यहां से लेना, दस साल यहां छोड़ दो, दस साल यहां छोड़ दो, इस एरिया से पकड़ लो, सब अपने हाथ चेक कर लीजिएगा, ऐसे ही फॉर्मेशन मिलती हैं। और अगर इससे ऊपर मिलती हैं तो सेहत खराब होगी, अंदर मिलती हैं सेहत खराब होगी, वैसे सही रहेगी। ये कंपैटिबिलिटी का निशानी है, पहली चीज। दूसरा सर, ये मणिबंध रेखाएं जो होंगी उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करो, मैं बताता हूं। सबसे पहले मणिबंध रेखा, इसे हेल्थ की बोलते हैं, सेहत की बोलते हैं।
सेहत, पैसा, सुख, राजयोग। तो यानी चौथी जो है राजयोग, राजयोग, राजयोग यानी चौथा। इसको ऐसे समझो, आपके पास अच्छी हेल्थ है, आपके पास अच्छी वेल्थ है, आपके पास सुख समृद्धि है, आपके पास, आपके पास राजयोग है, आप बुजुर्ग रहोगे, आपकी उम्र सौ साल के करीब रहेगी, आपके लाइफ में आपके जितने भी रिश्तेदार, जितने भी बच्चों के बच्चे होंगे, आपके पांव छुएंगे, आपकी इज्जत करेंगे, आपको अपनी पलकों पे बिठाएंगे। राजयोग का मतलब क्या है समझाऊंगा, समझाऊंगा। तो पहले हमने समझा, अब मैं क्या कर रहा हूं यहां पर ये देखो, ओहो क्या क्या फॉर्मेशन बनाई है, क्या सड़क बना दी मैंने। ये फॉर्मेशन जिसकी बनेगी, दरिद्र योग है, दरिद्र, सेहत दिक्कत, पैसों की दिक्कत और सुख में कमी। और सुख में कमी का क्या मतलब होता है? लग्जरियस लाइफ में कमी, सुख लग्जरियस लाइफ में कमी। ओहो ये तो परेशानी है सर। इसका मतलब ये जो सड़क बन गई यहां से, ये सड़क नहीं होनी चाहिए। यही फार्मूला पूरी हथेली में याद रख लेना। ये अगर हथेली के इस जगह पर, इस जगह पर सारी रेखाएं टूटी हैं तो याद रखना मेजर बीमारी हो सकता है कि बेड पर आईसीयू में पहुंच जाओ, अगर ये तीनों जगह से चीजें टूटी हैं तो। तो ये फार्मूले पकड़ लो, समझ लो इनको। ये है मणिबंध का दूसरा फार्मूला। दूसरा फार्मूला, बड़े बुजुर्ग पुराने जमाने के पाम रीडर इससे कैसे पता लगा लेते थे कि क्या होगा। ये ये कहते थे 25 साल, ये कहते थे 50 साल, ये है साढ़े बारह साल, ये है साढ़े बारह साल। भाई ये साढ़े बारह, साढ़े बारह, पच्चीस, साढ़े बारह, साढ़े बारह, पच्चीस, समझ में आई? ये टूटी हुई है। तो इन्होंने कहा कि 25 और साढ़े बारह, यार इनको ना साढ़े सैंतीस साल पर ना एक दिक्कत आएगी, यहाँ साढ़े सैंतीस साल पर दिक्कत देख लो। देखो कैसे समझाता हूं कि वो कैसे पकड़ते थे चीजों को। वो ये होता है तुक्के की palmistry.
ये कंपेटिबिलिटी, हाथ किसी ने रखा इंप्रेस करने के लिए, अरे आपका ना यहाँ पर तीन जगह टूटा हुआ है, इस जगह भी दिक्कत आएगी, इस जगह भी दिक्कत आएगी, यहाँ पर एक यव का निशान है, ये जो है ना आपको चौंतीस से सैंतीस साल बच के रहना पड़ेगा, आपकी तबीयत खराब हो सकती है, यहाँ जरा ध्यान रखना। ये वाला जो है सेहत का तो है नहीं, पैसों की दिक्कत आएगी आपको इस जगह पर, और अगर यहाँ होगा तो सेहत की दिक्कत आएगी, और यहाँ आएगा तो आप जो वाहन लेना चाहते हो इस वाहन को ले ही नहीं पाओगे, कोई घर लेना चाहते हो ले ही नहीं पाओगे। ये वो रेखा है। तो मैंने कैसे समझा रहा हूँ, जिस जिस रेखा का मतलब है उस उस रेखा का मतलब मैं आपको समझा देता हूं। आ गई समझ कि मणिबंध रेखाओं को कैसे समझते हैं, मणिबंध रेखा को। अच्छा, अब मान के चलते हैं कि मणिबंध रेखा पर आपने देखा होगा सेहत का ध्यान रखना पड़ेगा आपको, क्योंकि आपकी सेहत जो है अपना पेट का ध्यान रखो, अपनी हर चीज़ का रखो, इस पर ज़्यादा है। आप एक्सरसाइज करो तो आपकी लाइफ में आप ठीक हो सकते हो, क्योंकि लहकती रेखा है। जब ये ऊपर उठेगी कह देना कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है आपको। ये जब नीचे है दिक्कत आएगी, ऊपर आएगी दिक्कत नहीं आएगी, नीचे दिक्कत आएगी, ऊपर ठीक चलेगी, नीचे दिक्कत आएगी। ओहो, फिर पच्चीस साल जब ये हो जाएंगे, फिर यहां से शुरू कर दो छब्बीस सत्ताईस, फिर यहां तक पचास, फिर दोबारा करो तो यानी रिपीट होगा वो साल और रिपीट होता रहेगा। ठीक है, अंडरस्टैंड कैसे करते हैं? यहां से वो लोग कैसे पकड़ते थे, ऐसे पकड़ते थे। अब इसी को क्या करूंगा मैं, चेन बना दूंगा, इससे घबराना नहीं है। ये वाली रेखा जो होती है ये कहती है कि मैं, ये यव नहीं है, ये फिर भी मैं कहता हूं इनकी लाइफ में जो भी बीमारी आएगी उसको ये रिकवर हो जाते हैं, इस ये बुरी रेखा नहीं होती, ये यव की रेखा नहीं है, इसे मैं बुरा नहीं कहता। Is it right? अब मानते हैं कि यहां पर, यहां पर ये स्क्वायर बना रहा हूं आपको, ये इतने सारे स्क्वायर बना दिए या एक स्क्वायर बना दिया या एक स्क्वायर बना दिया। अब क्या होता है स्क्वायर का मतलब कि आपको सेहत बहुत अच्छी रहेगी, आपको परेशानी वाली बात है नहीं, नहीं है कोई भी। अरे बेधड़क होकर चीजें करो, आप ये समझ रहे हो, समझते रहना। अब मैं क्या करूंगा, इस रेखा पर, इस रेखा पर ये मैंने क्रॉस है, ये स्टार नहीं है, क्रॉस है, यानी ये क्रॉस बना दिए। बताना क्या है, या तो क्रॉस या स्टार। इन व्यक्ति से आप बच के रहिएगा। ये व्यक्ति देखने में बहुत सुंदर होते हैं, ठग होते हैं, ठग, याद रख लीजिएगा। इनके जाल में जो फंस गया वो रोएगा जिंदगी भर, डराएंगे, धमकाएंगे, बहुत कुछ करेंगे लास्ट में। इसलिए ऐसे व्यक्तियों से दूर रहो, ना तो क्रॉस वाले से भी दूर रहो और स्टार वाले, ये ठीक नहीं होता है, नहीं होता। ये व्यक्ति सेहत के मामले में अगर डॉक्टर बन गया तो ठग होगा, ये पूरा डॉक्टर बन गया। अगर एक वार्डन है, वार्डन समझते हैं जो एक हॉस्पिटल के बाहर में लगे रहते हैं, अरे हम हम करवा देंगे, आपको गुर्दा चाहिए, गुर्दा, अरे दो आप पच्चीस लाख रुपए दो, लुट जाओगे अगर ये उसके हाथ में है ये रेखा, तो ये वहीं काम करते हुए मिलेंगे। ये रेखा अगर आपके इस जगह पर आ गई, मनी माइंडेड होंगे बट दूसरों का को ठग कर काम करेंगे, ये वो है। समझ आ रही? अगर मान के चलो यहां पर इस रेखा पर एक त्रिभुज बना दिया जाए, ओहो क्या बात है, आप ये मणिबंध रेखा पर त्रिभुज, त्रिभुज त्रिभुज त्रिभुज, ये इनकी सेहत बहुत अच्छी रहेगी, इनकी सेहत बहुत अच्छी रहेगी। अब इसको एक्सप्लेन करता हूं। ये त्रिभुज दूसरी रेखा पर आता है तो ये इनकी सेहत अच्छी रहेगी, कोई घबराने की जरूरत नहीं है, सारी चीजें इनकी लाइफ में अच्छी रहेंगी। त्रिभुज बना हुआ है, अगर कोई रेखा टूटी भी हुई है, ये रेखा यहां पर टूटी है लेकिन यहां त्रिभुज बना है, तो ये इतना बड़ा नहीं बनेगा, छोटा सा बनेगा। ये बड़ा बनेगा तो इसका मतलब मैं समझाऊंगा वो क्या होता है। तो ये क्या करेगा, इसे, ये केतु का त्रिभुज नहीं है, ये केतु का त्रिभुज नहीं है, ये मणिबंध का त्रिभुज है। पहले ये समझ लो, केतु का नहीं है, केतु का यहां से बनता है, यहां से बनेगा, लेकिन मणिबंध रेखा यहां से शुरू होती है, ये इस पर बनता है, ऐसे बनेगा, ये, ये ऐसे बनेगा। अगर ये नीचे वाली रेखा पर बनता है तो इसका मतलब क्या है ये समझ लो। देखो इसको बड़ा करके समझाता हूं। एक डॉट दो डॉट तीन डॉट, एक रेखा, दो रेखा, तीन रेखा, ये त्रिभुज है। त्रिभुज मणिबंध रेखा का फार्मूला समझ लो। कोई भी रेखा, कोई भी रेखा ऐसे जाएगी, ये सेहत को ठीक करती है।
बाल की तरीके से रेखा ऐसे चली जाए, ऐसे चली जाए, ऐसे चली जाए, ये ठीक करती है। घास, घास होती है, घास ऐसे, जैसे तीन चीजें, बहुत अच्छी रेखा है सेहत के मामले में बहुत ये, क्योंकि इसने सेहत को पकड़ा है। ये रेखा नीचे आकर, नीचे से ऐसे करके ऐसे करती है तो पैसे में तिगुना फल देगी आपको। अब मैं ये कह रहा हूं ये यहां बनी है और इसको समझाता हूं, ये इस व्यक्ति के नेचर को समझाता हूं ये क्या है। सबसे पहले मणिबंध रेखा का फॉर्मूला, कोई भी रेखा चंद्र के यहां तक पहुंच गई, यात्रा रेखा बन गई है ये यात्रा, ये जरूर यात्रा करेगा अगर ये यहां पे गई है, ये व्यक्ति यात्रा करेगा। ये भी यहां पर भी डेफिनेटली ये सेहत के मामले में गई है, ये बाहर जाएगा इसकी सेहत भी ठीक रहेगी। यहां से गई है पैसा, पैसा बनाएगा। अब मैं यहां पर कहता हूं, यहां पर ये साइन बना हुआ था ना, इसका मतलब कि कंपनी में मैं एक अच्छा एम्प्लॉई हूं, मैं अच्छे एम्प्लॉइयों में से मेरा एक नाम है, अच्छे एम्प्लॉयों में से नाम है, इसके कारण मुझे बॉस ने बाहर जाने की अनुमति दी, मैं वहां बाहर जाऊंगा, वहां पैसा कमाऊंगा, वापस लौटूंगा, वापस लौटने के बाद अपनी जिंदगी को समृद्ध करूंगा। मैं मेरे मैं कंपनी में अच्छा हूं, मुझे दोबारा अपॉर्चुनिटी मिलेगी, मैं उस अपॉर्चुनिटी को गेन करूंगा, यहां पर मैं वापस आऊंगा, मैं अपनी लाइफ में अच्छा कमाऊंगा। मैं ये ट्रायंगल है, मैं अपनी लाइफ में तिगुना वृद्धि करूंगा, मैं कुछ सीखने की कला भी मेरे अंदर होगी, मेरे अंदर टैलेंट होगा। ये त्रिभुज यहाँ ये इस तरीके से काम करता है। ऐसे लोग ऑफिस एम्प्लॉय को भेजते हैं, आप ऐसा कीजिए, हमारी कंपनी ना अमेरिका में है, आप ऐसा कीजिए वहां पर जाकर क्लाइंट से मिलिए। ठीक है सर मैं मिल लेता हूं। अच्छा आप ऐसा कीजिएगा वहां पर अभी रहो। ठीक है सर, और आ, सर मैं वहां पर रह लेता हूं और अलाउंसेस उसकी फ़िक्र आपकी ज़रूरत नहीं है, आप हमारी कंपनी में काम करते हैं और हमारा स्टेटस है, इस कंपनी का एक स्टेटस है, आपको फाइव स्टार होटल में रहना है वहां रहिए, जहां रहना है, जैसा खाना खाना है खाइए। ए क्लास बिजनेस क्लास में आपने जाना है, जाने को दिया जाएगा आपको। तो वो क्या करवा रही है ये रेखाएं, वापस आओगे आओगे आओगे। ये सेटलमेंट की रेखा नहीं है, ये काम के सिलसिले में गए वापस आ गए, पैसा बनाया, चाहे टू स्टार होटल में ले लो या थ्री स्टार में ले लो। अब वो टू स्टार थ्री स्टार का मतलब क्या है, ये लो, ये एक, एक अब ये क्या है, कनिंग हो गया ना ये व्यक्ति, अरे यार दिया तो फाइव स्टार होटल का था, रह लेता हूँ टू स्टार में रह लेता हूँ, ठीक है, तो ये बन गए।
समझ आ रही है आपको कि मैं कैसे समझाने की कोशिश कर रहा हूं? तो आपको आज इस एपिसोड, इस वाले एपिसोड में बताया कि मणिबंध रेखाएं क्या होती हैं। दूसरे एपिसोड में बताऊंगा कि मणिबंध रेखा में और आगे क्या-क्या चीजें होती हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।